गुड इवनिंग दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने channel wifi study with Nandini में। जैसा कि आपको पता है कि हम क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री की सीरीज लेकर आए हैं, जिसमें हमने चैप्टर फिफ्थ कंप्लीट कर लिया है। इस वीडियो के माध्यम से हम चैप्टर फिफ्थ के MCQs करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने multiple choice questions. First question क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन इज, मंगोलों का प्रमुख व्यवसाय क्या था? यानी मंगोल कौन सा काम करते थे, क्या करते थे मंगोल? तो कृषि, पशुपालन एवं शिकारी संग्राहक थे, ज्योतिष थे या शिल्पकार थे? तो हमको पता है कि ये घुमक्कड़ थे, घुमक्कड़ जनजातियां थी, खाना बदोश थे, एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे और इनका जो मुख्य व्यवसाय था वो क्या था? पशुपालन और शिकारी संग्राहक, यानी ख हमारा उत्तर सही हुआ। बर्बर एक यूनानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है, बर्बर का मतलब क्या होता है? हिंसक होता है, शक्तिशाली होता है, गैर यूनानी होता है या शिकारी होता है? तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि यूनानी ग्रंथों में बर्बर शब्द उन उन लोगों के लिए इस्तेमाल किया गया था जो गैर यूनानी थे, यानी जो यूनानी नहीं थे, है ना, और जिनको बच्चों के समान कहा गया है, जिनके अंदर कुछ गलत आदतों के बारे में, विलासपूर्ण आदतें, हिंसक, जिद्दी, इस तरीके का, जिनकी आवाज कर्कश थी, कटीली थी, रूखी थी, ऐसे लोगों के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो हमारा आंसर क्या हुआ? हमारा आंसर ग सही हुआ। चीन की महान दीवार का निर्माण क्यों किया गया था? राज्य की सुंदरता में वृद्धि के लिए, व्यापार में वृद्धि के लिए, कृषि क्षेत्र में किलेबंदी के लिए या या यावर कबीलों के आक्रमण से चीन की सुरक्षा के लिए। तो बताइए कि आंसर क्या सही होगा हमारा? तो देखो, चीन की महान दीवार बनी ही इसलिए थी क्योंकि चीन के पड़ोस में कौन था? मंगोल। और मंगोल में ज्यादातर जो कबीले थे या जो घुमक्कड़ लोग थे, वो लोग बार-बार हमला कर देते थे चीन के पास वाली जो नगर थे उन पर। तो वहां के शासकों ने सोचा कि एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी जाए, एक ऐसी मजबूत दीवार खड़ी कर दी जाए जिससे ये मंगोल के जो ये कबीलियाई लोग हैं ये चीन पर आक्रमण ना कर पाए। तो इसका जो रीजन था बनाने का वो यायावर कबीलों के आक्रमण से चीन की सुरक्षा के लिए था। चंगेज खान ने चार पुत्रों के अधीन उसकी नई सैनिक टुकड़ियों को क्या कहा जाता था? यानी चंगेज खान ने अपने चार पुत्रों के लिए सैनिक टुकड़ियां बना दी थी। पहले तो उसने अपने चारों पुत्रों को अलग-अलग जो भी उसके क्षेत्र थे, उसका जो भी साम्राज्य था उसको बांट दिया था। उसके बाद उसने अपने पुत्रों के पुत्रों के लिए नई सैनिक जो टुकड़ियां थी वो भी बनाई थी। और सैनिक टुकड़ियों का नाम भी रखा था। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो सैनिक टुकड़ियाँ थी, उनका क्या नाम था? तामा, यास, हरकारा पद्धति या कोबुकर? तो देखिए क्या उत्तर है? तामा, यानी तामा हमारा सही उत्तर है। मंगोलिया में चंगेज खां को किस प्रकार, किस रूप में मान्यता प्राप्त थी? इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि मंगोलिया में चंगेज खां को किस रूप में माना जाता है, चंगेज खां को किस तरीके से लोग देखते हैं वहाँ पर। तो देखो, मंग, चंगेज खां ने मंगोलिया को एकीकृत किया, जो कबीले आपस में लड़ रहे थे उनको एक साम्राज्य के रूप में विकसित किया, चीन से सुरक्षा करी, उनका व्यापार अच्छा करा। तो इस रूप में जो मंगोल के लोग हैं उसको देखते हैं एक राष्ट्र नायक के रूप में। तो हमारा उत्तर नंबर घ क्या हुआ? सही उत्तर हुआ। मध्य एशिया के यायावरों को चीन क्यों जाना पड़ता था? किस चीज के लिए जाना पड़ता था? भोजन की खोज के लिए, वस्त्र व्यापार एवं वस्तु विनिमय के लिए, हीरे जवाहरात की बिक्री के लिए या जानवरों के व्यापार के लिए। तो देखो, मध्य एशिया के या, यायावरों को चीन से वो क्या करते थे? व्यापार करते थे। स्पेशली वो वस्तु विनिमय करते थे। वस्तु विनिमय में वो शिकार किए हुए जानवरों को और उसके साथ में घोड़े, फर, ये सब चीजें देते थे और चीन से इसके बदले में औजार बनाने वाली चीजें और साथ में ही वहाँ से कृषि उत्पाद लेते थे। तो इस तरीके से हमारा उत्तर नंबर कौन सा सही है? ख। चंगेज खां को किस उपाधि के साथ मंगोलों का महानायक घोषित किया गया था? यानी चंगेज खां को मंगोलों का महानायक घोषित किया गया था, उसके साथ साथ में उसको कुछ उपाधियाँ भी दी गई थी, ठीक है ना। वो कौन सी उपाधियाँ थी? राष्ट्रनायक शासक, सर्वनायक शासक, फरिश्ता शासक या समुद्री खान और सार्वभौमिक शासक। तो हमने अच्छे से पढ़ा था कि उसको सा, सार्वभौमिक शासक या समुद्री खान की भी उपाधि मिली थी। तो हमारा उत्तर नंबर क सही हुआ। मंगोलों द्वारा हरकारा पद्धति के लिए प्रदान किए गए अपने घोड़ों एवं अन्य पशुओं के दसवें हिस्से को क्या कहते थे? तो देखो, जो वहाँ पर हरकारा पद्धति एक तरीके से संचार की पद्धति थी, जिस पद्धति में क्या किया जाता था चंगेज खां के टाइम में कि अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग जगहों पर एक तरीके से सैन्य छावनी बना दी जाती थी, ठीक है ना। जैसे पुलिस स्टेशन होते हैं ना आज के टाइम में, वैसे ही बना दी जाती थी और वहाँ पर अच्छे किस्म के घोड़े, घुड़सवार साथ में रखे जाते थे, जो जो कोई भी सूचना होती थी तो एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर करने का काम करते थे। तो इसके लिए जो अच्छे घोड़े होते थे उनको वहाँ के नागरिक यानी मंगोल के मंगोलों के जो नागरिक थे, जो मंगोल थे, वो अपने आप स्वेच्छा से देते थे। तो इस दसवें हिस्से को क्या कहा गया है ना? तो ये जो कर दिया जाता था उसको क्या कहा गया? इस पद्धति के लिए प्रदान किए गए अपने घोड़ों या अन्य पशुओं के दसवें हिस्से को क्या कहा गया? तो इस कर को क्या कहा जाता था? इस कर को कहा जाता था कोबू कर।
यायावर लोग मूलतः कौन थे? हमने पहले ही पढ़ा था, पहली ही लाइन है कि यायावर लोग कौन थे, तो इसमें देखो घुमक्कड़ थे, घुमक्कड़ किस्म के थे ये। अपनी पहचान एवं विशिष्टता बनाए रखने के लिए मंगोलों ने किस विधि विधि संहिता को अपनाया? यानी वो कौन सी बात थी, वो कौन सी विधि संहिता थी जिसको अपनाया गया था मंगोलों के द्वारा? तो वो क्या था? तुर्क दशमलव संहिता, यास या यसाक, जनजातीय विधि या नोयान विधि संहिता। तो हमको अच्छे से पता है यास या यसाक, जिसमें चंगेज खां का जो विधि संहिता कही जाती है, जिसमें उसके राज्य का प्रशासन कैसा था, सैन्य प्रणाली कैसी थी, उसके आदेश कौन से थे, कौन सा काम कैसे किया जाएगा, उत्तराधिकारी को क्या दिया जाएगा, उसके कौन से काम होंगे उत्तराधिकारी की, ये सारी चीजों का वर्णन है, जिसका बाद में भी उसके उत्तराधिकारियों ने प्रयोग किया था। तो हमारा उत्तर नंबर ख, यास या यसाक सही हुआ। चंगेज खां की सेना की सबसे बड़ी इकाई क्या कहलाती थी? देखो सेना, जो चंगेज खां की सेना के बारे में जब हम पढ़ रहे थे तो हमने अच्छे से पढ़ा था कि उनकी ऐसी कोई पर्टिकुलर कोई व्यवस्थित सेना नहीं थी। उन्होंने क्या किया था कि हर एक कबीले के जो व्यक्ति नौजवान थे, जो स्वस्थ थे, जिनके पास हथियार था, घोड़ा था, वो सब सैनिक थे, है ना। और इस तरीके से उन्हों, उन्होंने सेना बना रखी थी। तो उनकी जो सबसे बड़ी टुकड़ी थी उसको क्या कहा जाता था, यहाँ पूछा जा रहा है। तो इसमें देखो तुमन, नोयान, यसाक, उलुस। तो हमारा उत्तर नंबर कौन सा सही हुआ? क, तुमुन। हरकारा पद्धति क्या थी? विभिन्न स्थानों में परस्पर संपर्क की पद्धति थी, पशुओं को पालने की पद्धति थी, विभिन्न क्षेत्रों पर आधिपत्य की पद्धति थी या गुलाम बनने की पद्धति थी। तो हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था कि हरकारा पद्धति क्या थी, विभिन्न स्थानों में परस्पर संपर्क की पद्धति थी। चंगेज खां का प्रारंभिक नाम क्या था? चंगेज खां को प्रारंभिक कौन किस नाम से जाना जाता था? तो इसको प्रारंभिक तैमुजिन नाम से जाना जाता था। चंगेज खां ने अपने किस पुत्र को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था? तो देखो जब चंगेज खां जिंदा था तभी उसने ये बात के, इस बात के संकेत दे दिए थे कि जो उसका उत्तराधिकारी होगा, उसका जो तीसरा पुत्र ओगोदेई वो होगा, ठीक है ना। यास से क्या अभिप्राय है? व्यापार विनिमय प्रणाली है, विधि संहिता है, पशुपालन व्यवस्था है या कृषक समाज है? तो यास क्या था? यास एक तरीके से विधि संहिता था मंगोल साम्राज्य का। शैबनियों को उज़्बेक कहा जाता था, उनके नाम पर निम्न में से किस देश का नाम पड़ा? देखो शैबनी कौन थे पहले तो ये जान लीजिए। जो जोची था, जोची कौन था?
चंगेज खां का जो सबसे बड़ा बेटा था उसका नाम जोची था। उसके ही पौत्र, उसके ही पौत्र थे और उन्हीं के उन्हीं के वंशजों को कहा जाता था शैबनी। तो शैबनियों को ही क्या कहा जाता था? उज़्बेक कहा जाता था। और इन्हीं उज, उज़्बेकों के नाम पर कौन सा, कौन से देश का नाम पड़ा है? तो देखो उज़्बेक से कौन सा देश मिल रहा है? उज्बेकिस्तान। तो उत्तर नंबर ग हमारा सही उत्तर हुआ। चंगेज खां की मृत्यु किस सन में हुई? 1226, 1227, 1228 या 1229 में? तो चंगेज खां की मृत्यु हुई थी 1227 में। निम्न में से फारसी इतिवृत्तकार कौन है? यानी फारसी इतिवृत्तिकार कौन है? हफीज एतानिश, रशीद अल दीन जुवैनी या फिर मार्को पोलो। तो देखो जुवैनी है फारसी इतिवृत्तकार और इसकी एनसीईआरटी की बुक में इसके बारे में लिखा है, इसकी, इसका एक स्टेटमेंट है जिसमें ये कहता है कि तेरह दिन तक हर दिन लगभग एक लाख ला, लाशें आती थी और उनको दफनाया जाता था। यानी उस टाइम पीरियड में किस तरीके से नरसंहार हो रहा था ये जुवैनी ने बताया है। सुरक्षित यात्रा के लिए व्यापारी कौन सा कर देते थे? जो व्यापारी थे अगर उनको व्यापार करना होता था तो वो एक कर देते थे चंगेज खां के टाइम में। तो उस कर को क्या कहा जाता था? और उस कर को देने का मतलब ये होता था कि जो महान खान है उसकी, उसका जो शासन है उसको स्वीकार कर लिया गया है व्यापारियों के माध्यम से, तो उसको कहा जाता था बाज। चंगेज खान ने अपने किस पुत्र को पैतृक भूमि मंगोलिया प्रदान किया था? तो देखो चंगेज खां के तो वैसे बहुत सारी शादियाँ करी हैं इसने और बहुत सारा इसके पुत्र थे, पुत्रियाँ थी, लेकिन जो जो वर्णन मिलता है जिन पुत्रों का, जो ऑफिशियली जो उसने शादी करी थी और उससे उत्पन्न जो पुत्र थे वो चार थे। ओगोदेई, ओबोदेई छप गया यहाँ पर, लेकिन ये ओगोदेई होगा, चगताई, तोलोए, तोले और जोची। तो पैतृक भूमि मंगोलिया को इसने दिया था अपने सबसे छोटे बेटे तोलोए को। चंगेज खां के द्वारा राजकुमारों के लिए बनाई गए सैन्य टुकड़ियों के सेनापति को क्या कहा जाता था? सैन्य टुकड़ियों को तो तामा कहा जाता था और जो सेनापति थे उसने सैनिक टुकड़ियों के साथ साथ में उसके सेनापति भी नियुक्त किए थे। और सेनापति का काम था कि जो राजकुमार हैं उन, उनसे आज्ञा लेना और जो कुछ भी वो कहें उनकी बात को मानना। और तो उनको क्या कहा जाता था, सेनापतियों को क्या कहा जाता था? तामा, नोयान, बाज या याम। तो उत्तर नंबर ख सही होगा, नोयान कहा जाता था। 1250 ईस्वी के दशक में ईरान में शक्तिशाली अभियान किस शासक के द्वारा चलाया गया था? ये जो टाइम पीरियड है 1250 से लेकर 1260 के बीच में, उस समय ईरान में बहुत शक्तिशाली अभियान चले थे और ये मंगोल शासक किसके द्वारा चले थे इसके बारे में बताना है। तोले, तोलोय, शैबनी, मोंके और गोमुख। तो इसका उत्तर नंबर होगा ग, मोंके। मोंके कौन था? तोलोय का वंशज था।
मंगोल मुख्यतः किन पशुओं को पालते थे? घोड़े, भेड़, ऊँट और गाय, बकरी बकरी और भैंस, हिरन और बैल। तो देखो, मंगोल जब वस्तु विनिमय करते थे तो वो अच्छे किस्म के घोड़े व्यापार में देते थे, ठीक है ना? यानी अपनी तरफ़ से घोड़े वो देते थे तो घोड़े का व्यापार तो वो करते थे ही, साथ में ही वो फर भी देते थे तो उनके जो मुख्य पशु थे वो घोड़े और भेड़ थे। उलुस से आपका क्या अभिप्राय है? यानी उलुस का जो मतलब है वो क्या है? तो हमने पढ़ा था कि जब चंगेज खां अपने बेटों को साम्राज्य देता है तो वो कहता है कि साम्राज्य ये तुम्हारा है, लेकिन ये उलूस नहीं है। उलूस का मतलब इसका जो भूभाग है वो अनिश्चित है, निश्चित नहीं है। तो इसका मतलब ही हुआ कि अनिश्चित भूभाग है। कहने का उसका मतलब ये था कि इस साम्राज्य को आप और बढ़ाइए आगे। रूसी स्टेपी प्रदेश को चंगेज खान ने अपने किस पुत्र को प्रदान किया था? चंगेज खान ने अपने चारों पुत्रों को चार चीज़ें प्रदान की थी, चार जगहें प्रदान की थी, जैसे ओबोदेई नहीं, ओगोदेई है ये। तो ओबोदेई को, ओगोदेई ओगोदेई को इसने अपना उत्तराधिकारी, जग, चगताई को इसने जो है अपना जो तुरान वाला क्षेत्र है वो प्रदान किया था। तोलोई को उसने अपना मंगोलिया जो पैतृक आवास है वो प्रदान किया था और जोची को इसने रूस, रूसी स्टेपी प्रदेश प्रदान किया था। तो हमारा उत्तर नंबर घ सही हो गया। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको मेरे द्वारा प्रस्तुत किए, किया गया कंटेंट और ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, अच्छे लगे होंगे। तो अगर आपको मेरे द्वारा किया गया काम और कंटेंट अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। लाइक करने में कंजूसी मत करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.